नमस्कार दोस्तों मैं पंकस्तिवारी एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल देव भूनी उत्रा खंड में अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए वीडियो जादा से जादा लोगों तक सियर कीजिए दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे NRC और CA क्या है और इसके जो विरोज में हमारे देश वाची जो परदर्सन कर रहे हैं और इसके लिए जो कुछ राजनितिक पाल्टिया हैं जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं और उनके बारे में कुछ बताऊंगा मैं आप लोगों क इस वीडियो के बारे में की आखिरी क्या क्या चीजें हैं और क्या इससे फाइदा हो रहा है और क्या नुक्सान है इससे देश वाच्यों को नुक्सान कहें तो नुक्सान की बात अगर मैं करता हूं तो कोई ऐसा नुक्सान है नहीं जो हमारे देश के नागरिक हैं उनको नागरिक्ता मिली हुई है तो उनको ऐसा कोई नुक्सान है नहीं लेकिन जो सरकारी संपत्ती को नुक्सान पहुचाने की बात है जो सरकारी संपत्ती को नुक्सान पहुचा रहे हैं उनके लिए मैं कहना चाहूंगा छोटे बच्चे घरों में इनकी उम्रह स्कूल पढ़ने पठरवाजी कर रहे हैं, दो इस उन लोगों को सोचने की बात है कि इनके बच्चे ही कर रहे हैं, उनके बच्चे भी अगर वही बच्चा पढ़ाई करता, तो समस्ता इस चीज को की जानता और कई लोग ऐसे जिन से पूछा गया कि ये क्या है उनको ये ही पता नहीं कि वो प्रोटेस्टिक क्यों कर रहे है अगर हमारे समिधान ने राइट दिया है आपको रिकार दिया है कि आप अपनी बात को रख सकते हैं लेकिन उसके लिए एक तरीका है आप ऐसा नहीं कि आप सरकारी समपत्य को नुक्सान पहुचाएंगे जो लोगों के टेक्स से जो पैसा से जो चीज जूड़ी है सरकारी समपत्य जूड़ी है आपके टेक्स से हमारे टेक्स से जो सरकारी समपत्य जूड़ी है हम उसको नुक्सान पहुचा रहे ह और कल के दिन अगर महेंगाई होती है या कोई ऐसी चीज़े होती है तो हम उसकों लिए सरकार को दोल देते थे आज कुछ न्यूज पर मैं कुछ न्यूज चैनलों पर मैं देख रहा था कि इतने करोड की संपती का नुक्सान हो गया दो-तीन दिन के अंदर तो यह भरपाई यह सरकार कहां से करें आपने कभी सोचा तो मैं बता देता हूं वह सारी भरपाई आप लोगों से होगी हमसे होगी हमारे पैसे से ही वह आप जोड़ा जाएगा लेकिन हम इस चीज़ को समझने के लिए तयानी और चंद मुठी वर लोग हैं जो इसका अब लब है नैशनल रेजिस्टेसान ऐस AlecA सीटीजन बिल इसको सी एयरं के नाम से चेंइस अब यह पहले था आप इस इपिल के रूप में और रूंपको बिल, दोस्तों एनर्सी के तहत आपको साबित करना होगा कि 24 मार्च चे 1921 से पहले आपके पूर्वज जो थे वो भारत में आई चुके थे, ये आपको इस एनर्सी में साबित करना होगा, जब हम इतने टाइम से हां रह रहे हैं तो ये साबित करना हम लोगों के लिए हमारी पैदाएस हमारे पूर्वजो की पैदाएसी यहीं हुई तो यह साबित करना कोई बड़ी बात नहीं जो हमारे देश के लोगों को इससे डणने की कोई बात है क्योंकि हम इनने सालों से यहां रहते हैं जब से हम पैदा हुए हमारे पूर्वत पैदा हुए हमारे पूर्वत पैदा हुए तब से हम यहां रह रहे हैं तो हमको इससे कोई घबराने की कोई बात नहीं है किसी भी धर्म या जाती के इंसान को इव्यक्ति को इससे कोई घबर और घबराने की कोई बात नहीं है और मैं आगे आपको NRC में क्या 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 है आपको क्या क्या documents होने चीए आपके पास वो बता रहा हूं भारत का वैद नागरिक आपको साबित करने के लिए refugee registration आपके पास होना जरूरी है आधार कार्ट होना जरूरी है पासपोर्ट होना जरूरी है और कई ऐसे documents हैं जो आपके पास होने जरूरी है बोटर आईडी हो गया और अन्य दोस्तों अब हम बात करेंगे CAB CAB CAA यह क्या है CAA है जो भारत में रह रहे पागिस्तान अफगानिस्तान पांगलादेश के सर्णार भी है जो उनके धर्म के आधार पर उनके प्रतार्णा की जारी है वो हिंदुस्तान अगर अगर रहना चाहें पूरे कुमेंटेशन के साथ तो उनको हिंदुस्तान की नागरिकता दी जाएगी यह इस बील में साब तो पर लिखा हुआ है तो दोस्तों CAA क्या है CAA है सुरी दोस्तों CAA के बारे में मैं आप लोगों को बता चुपा हूँ मैं इससे बताना चाहा हूँ कि इससे भारत के जो हमारे मुसल्बान भाई हैं इनको इससे कोई फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा जो भारत सरकार गरम अन्तारल है उसने पहले ही साब कर गया कि जो भारत में रहे रहे मुसल्बान भाई हैं उनको इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है लेकिन फिर भी कई मुसल्बान भाई प्रोटेस्ट करने निगल चुके हैं और सरकारी संपती को नुक्सान पहुचा रहे हैं और यह सोचते हैं कि इन चीजों से जो है सरकारी बिल बंद कर देगी इस तरह से तो दियी हो पाएगा यह मैं आप लोगों को भी जानकारी देल जो सरकार के संपत्य उसको नुक्सान कहुचाएंगे सरकार कानून में यह तो नहीं रिखाए न आप अपना प्रोटेस्ट कीजिए सांकी तूंध हमसे कीजिए आप आपकी जो मांगा है उनको रखे आपकी मांगा क्या है आपको खुछ पता नहीं और आप चले हैं कि आप लोग क्या चाहते हैं तो मेरा उन सभी जो प्रोटेस्ट कंदे निकले हुए हैं उन सभी से अनुरोध है देव भूमियूत्रा खंडी के पूरे परिवार की ओर से किसा अगर आप किसी बात को अपना मनाना चाहते हैं को यह आपकी मांग है तो उसको शांतिपूंध हम से आप सरकार के समक्ष रखेंगे सरकार भी समझेगी तब उस पर फोकस होगा अगर आप इस तरह से करते रहें आप यह चीज़े भी सोच लीजे कि आप कुछ कितने होंगे एक लाख लोग ऐसे होंगे जो इसका विरूद कर रहे हैं कुछ उसमें से 50,000 तो ऐसे होंगे जो राजनीति पाध्यों से तालूग रखते हैं जो अपनी राजनीति के लिए यह सब कर रहे हैं और 50% जो हमारे नौर्मल रहने वाले मुसल्बान धाई हैं वो इस प्रोटेस्ट कर रहे हैं और कुछ परसेंट जो हमारे बच्चे हैं जिनको पांड़ना चीए वो इसमें एक्लिदेन विए हैं तो फोड़ा इन पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो आप इतना समझ यह समझने की पाथ है कि जो एसका समर्धन में लोग हैं जिन वह आगे समर्थन में और रोडंडों पर आगे शडक पर वह लोग आगे जो इसका समर्थन करते तो तब आप सोचिये, तब क्या होगा? यह आपको सोचना है, मुझे नहीं हम तो चा थे कि सांतिपूर्ण हंचा अगर आप कोई भी चीज करवाना चाहरे हैं तो उसको सांतिपूर्ण हंची कीजिए सरकारी संपत्ति को कोई नुक्षान नहीं पहुंचाहिए क्योंकि वो संपति आपकी है, मेरी है, हमारे टेक्स से, हमारे पैंसों से जुड़ी हुई है और कल के दिन इसकी भरपाई यह होगी, वो हमारे पैंसों से ही होगी यह आपको समझने की बहुत ज़रुत है कि इससे कोई फाइदा नहीं है, कानून बन चुका है, यह लागो होगा और इसमें कोई गलच भी नहीं है, जो तुम नागरिक हो, आप इतने द्रसकों से यहां रह रहे हो तो आप इसका कोई प्रभान ही पड़ेगा, आपके लिए अच्छा है कि आपका रिकॉर्ड होगा गौर्मेंट के पास, आभी तो आपको दिक्कत लगरी होगी, लेकिन अविश्य में आपको इससे जो होने वाले फायदा हैं, उसके बारे में पता चलेगा, कितने लोग आते हमें डेश में कितने गुष्पेश्ते आरते हैं, इसका कोई भी विपाुड हमारे पात नहीं है, और रहते हैं हमारे 500 से हमारे जो संसादन हैं, उनका उप्योब करते हैं, तब हमें इस चीज से पारे में कोई दिक्कत नहीं होती, कोई परिसानी नहीं होती हम आड़ाम्ती जिसकी बदर से हम हिंदु भाई मुसल्मान भाईयों में थोड़ा तनाव रहता था इन चीज़ों को खत्म करने की कोसिस कर रहे हैं लेगिन हम चंद जो कुछ चंद भर लोग हैं वो इस चीज़ को समझना नहीं चाहते हैं तो दोस्तों देव भूमी उतरा खंड़ा आपसे रिक्वेस्ट करती है सांति पून प्रोटेस्ट कीजिए अपनी मांगों को सांति पून भाई से गौवर्मेंट के सामने रखे और जूरे रहें और इस वीडियो में अगर आपको कोई बुरा लगा कोई ऐसे सब्द मैंने अ तो आप मुझे कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर यही पताएं मैं आप तक उसको संसोधन जो भी होगा मैं आप तक वो करने के कोसिस करूंगा जुड़े रहें देव भूमी उतरा खंड़ के सांथ और उत्रा खंड़ से जूरी किसी भी जानकारी के लिए आप उत्रा देव भूमी उत्रा खंड़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और उत्रा खंड़ के टेंपलों के बारे में और जानने के लिए मेरे ब्लॉगर पेज और वर्ट्प्रेस पर भी मुझे फॉलो कर दीजिए और फेस्बूप पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं सब के लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन पर देढ़ूंगा तेकि दोस्तों सांतियपून प्रोटेस्ट कीजिए सरकारी संपति को नुक्सान नहीं पहुचाईए यही मेरा आप लोग से कहना है जय देव भूमी जय उत्राखन भाराज मातागी जय वन देव जय ही